तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के अ हिंदी का चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है vikramshila. देखिए ये चैप्टर जो है ना वो थोड़ा हिस्टोरिकल है, यानी कि ऐतिहासिक टाइप का है। इस चैप्टर में हम लोग थोड़ा इतिहास में घुसेंगे, हिस्ट्री में डूब जाएंगे। आज से कई साल पहले क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, ये सारी चीज़ें जानना ना थोड़ा एक्साइटमेंट सी लगती है। और बहुत मैं भी एक्साइटेड होती हूँ कि मतलब आज से कई साल पहले क्या हुआ था, कोई हमें बताए। और सबसे ज़्यादा मज़ा आता है जब बूढ़े लोग जैसे कि दादा दादी और नाना नानी बताते हैं तो ठीक है, आज से कई साल पहले क्या हुआ था, वो बहुत ही विस्तार से बताते हैं। और इसीलिए ना बूढ़े लोगों के साथ बैठना चाहिए, उनके पास बैठना चाहिए। आपके दादा दादी हो गए, नाना नानी जो कि बहुत बूढ़े हो चुके हैं, उनके पास बैठना चाहिए। क्या पता वो अपनी ज़िंदगी के कई साल के तजुर्बे को वो एक सेकंड में आपको बता दें। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जब भी, भी आपके पास फ्री टाइम हो, आप अप, दादा दादी जो बूढ़े लोग हैं उनके पास ज़रूर बैठिएगा, ठीक है। तो खैर यहाँ पर आइए, vikramshila आखिर क्या है, क्यों इसकी मतलब प्राचीन काल में आज से कई साल पहले क्यों इसकी महानता थी और क्यों इतना ये भव्य था, ये सारी चीज़ें हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और कैसे जो है ना vikramshila को नष्ट कर दिया गया, ठीक है, कैसे ये तबाह हो गया vikramshila, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो without any delay let's get started. But before begin the video I want to say something that if you are new here on my channel please don't forget to subscribe and hit the bell icon. आप लोग बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो ये चीज़ आप लोगों को नहीं भूलना है, ठीक। So let's begin the video. सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि vikramshila आखिर क्या है। देखिए vikramshila जो था ना, आज से प्राचीन काल का यानी कि आज से कई सौ साल पहले का एक भव्य विश्वविद्यालय था। ध्यान रहे ये कोई महाविद्यालय भी नहीं था, एक विश्वविद्यालय था। हर चीज़ का ज्ञान vikramshila नाम के इस विश्वविद्यालय में मौजूद था। और आप लोग ये मत भूलिएगा कि इसी vikramshila के स्टूडेंट थे आर्यभट्ट और अतीश दीपंकर जैसे लोग। आर्यभट्ट को आप लोग जानते हैं, फादर ऑफ मैथमेटिक्स यानी कि मैथ के पिता बोले जाते हैं आर्यभट्ट, जो कि ज़ीरो की खोज किए थे, शून्य की। उसके बाद से दशमलव की खोज जो है ना आर्यभट्ट ही ने किया था। उसके अलावा जो है ना पृथ्वी गोल है कि चपटी है, कैसे ग्रहण लगता है, ये सारी चीज़ें जो है ना आर्यभट्ट ने ही बताया था। तो you can say that Aryabhata is a scientist. यहाँ तक कि अतीश दीपंकर जो कि तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किए थे, वो भी यहीं से पढ़ाई किए थे। कभी भी ऐसा नहीं हुआ था कि इस विश्वविद्यालय से कोई भी स्टूडेंट पढ़ाई कर कर असफल हो गया हो, ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। जो भी स्टूडेंट इस विश्वविद्यालय से पढ़ाई करता था ना, वो सक्सेस हो जाता था, सफल हो जाता था, क्योंकि वो ज्ञान से भरपूर हो जाता था। हर तरह का ज्ञान इसमें मौजूद था। आप ही लोग सोचिए ना, जिस विश्वविद्यालय में दस हज़ार स्टूडेंट पढ़ाई करते हो और एक हज़ार टीचर पढ़ाते हो, वो विश्वविद्यालय कितना बड़ा विश्वविद्यालय होगा।
तो vikramshila जो विश्वविद्यालय था इसमें दस हज़ार स्टूडेंट पढ़ाई करते थे और एक हज़ार टीचर, एक हज़ार शिक्षक पढ़ाया करते थे। तो सोचिए कितना बड़ा विश्वविद्यालय था। कैम्ब्रिज, देखिए कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय और और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से भी कई गुना ये उन्नत और कई गुना बड़ा था vikramshila विश्वविद्यालय। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से भी कई गुना बड़ा vikramshila विश्वविद्यालय। अब जरा ये समझिए कि आखिर ये vikramshila विश्वविद्यालय आखिर कहाँ है, कहाँ इसको स्थापित किया गया है, कहाँ बनाया गया है। तो देखिए भागलपुर जिला, भागलपुर जिला में है vikramshila विश्वविद्यालय, जो कि उस वक्त प्राचीन काल में ना भागलपुर जिला का नाम था महाजनपद। याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ठीक है। तो भागलपुर जिला के थाना कहलगांव, पोस्ट पत्थरघट्टा और गांव अंतीचक में जो है ना vikramshila नाम का विश्वविद्यालय मौजूद है। देखिए अभी जो आप लोग जाएंगे ना देखने के लिए vikramshila को, तो एकदम टूट फूट चुका है, क्योंकि आप लोग जानते हैं अंग्रेज़ हमारे भारत में आए थे तो अंग्रेज़ों ने कुछ इसको लूट लिया और उसके अलावा इस vikramshila पर हमला हो गया तुर्कों का। तुर्कों ने इस vikramshila विश्वविद्यालय पर हमला कर दिया और इसको तबाह और बर्बाद कर दिया, पूरी तरीके से नष्ट कर दिया। तो अभी आप लोग जाएंगे देखने के लिए तो ये टूटा फूटा दिखाई देगा, ठीक है। पूरा जो दो मंजिला तीन मंजिला ये था वो सारा टूट गया है, ठीक है। तो ये देखिए अब vikramshila विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई, इसको कब बनाया गया, ये जरा सुनिए। स्थापना हुई थी आठवीं शताब्दी के मध्य। आठवीं शताब्दी मतलब समझते हैं, शताब्दी बोलिए या फिर सदी बोलिए, बात एक ही है। देखिए यहाँ पर थोड़ा मैं आप लोग को एक्स्ट्रा नॉलेज दे दे रही हूँ। देखिए सौ वर्ष यानी कि सौ साल को एक शताब्दी या फिर एक सदी कहते हैं, यानी कि एक से लेकर सौ साल के बीच के समय को हम लोग एक शताब्दी कहेंगे। उसी तरह सौ से लेकर दो सौ साल के बीच के समय को दो शताब्दी कहेंगे और उसी तरह दो सौ से लेकर तीन सौ साल के बीच के समय को हम लोग तीन शताब्दी कहेंगे। इन द सेम वे यहाँ पर आठवीं शताब्दी लिखा है, यानी कि सात सौ से लेकर आठ सौ साल के बीच के समय को हम लोग कहते हैं आठवीं शताब्दी। तो आठवीं शताब्दी के मध्य जो है ना vikramshila को स्थापित किया गया था। अभी कौन सी शताब्दी चल रही है? अभी दो हज़ार बाईस चल रहा है, यानी कि ये बीस सौ है। बीस सौ से लेकर इक्कीस सौ के बीच के समय को हम लोग इक्कीसवीं शताब्दी कहते हैं। तो अभी हम लोग कौन सी शताब्दी में हैं? इक्कीसवीं शताब्दी में है, ठीक है। और उन्नीस सौ से लेकर बीस सौ साल के बीच के समय को हम लोग बोलते हैं बीसवीं शताब्दी, ठीक है। तो यहाँ पर बीसवीं शताब्दी ख़त्म हो चुका है, अभी हम लोग इक्कीसवीं शताब्दी में हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये थोड़ा आ, क्या बोला जाता है, सेंस की बात है, खुद से सोचा जाता है, ठीक है। तो आठवीं शताब्दी के मध्य vikramshila को स्थापित किया गया। किसने स्थापित किया, किसने बनवाया? तो पालवंश के राजा धर्मपाल, याद रखिएगा धर्मपाल ने vikramshila को बनवाया था, ठीक। आगे बढ़िए, नामकरण। आखिर vikramshila नाम क्यों रखा गया, vikramshila विश्वविद्यालय, इसका नाम vikramshila क्यों पड़ा? तो देखिए, विक्रम नामक यक्ष को दमित कर, विक्रम नाम का कोई एक राक्षस था, उसको मारकर दमित करके एक विहार बना दिया गया। देखिए विहार लिखा है, कोई बिहार नहीं, विहार, यानी कि जो विक्रम नाम का राक्षस था ना, उसको मारा गया। कहाँ पर? vikramshila नाम का विश्वविद्यालय है ना, वहीं पर विक्रम नाम के राक्षस को मारा गया था और वहीं पर उसका विहार बनाया गया था। It mean समाधि बनाई गई थी चारों तरफ से जोड़ जाड़ कर, ठीक है, ताकि लोग जो है बाहर से आए यहाँ पर घूमने के लिए और वो देखें कि विक्रम नाम के राक्षस को मारा गया है, ठीक है। तो वहाँ पर विहार बना दिया गया और इसीलिए इस विश्वविद्यालय का नाम vikramshila रखा गया, क्योंकि विक्रम नाम के राक्षस को मारा गया था वहीं पर, इसीलिए उस विश्वविद्यालय का नाम क्या रख दिया गया? vikramshila विश्वविद्यालय। ये मत भूलिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, इस vikramshila विश्वविद्यालय के अंतर्गत ना छः महाविद्यालय विद्यमान थे, सिक्स सिक्स महाविद्यालय काम करते थे इसके अंडर में, vikramshila विश्वविद्यालय के अंतर्गत, ठीक है। और हर महाविद्यालय के द्वार पर, ठीक है, जहाँ पर मेन गेट होता है वहाँ पर द्वार पंडित हुआ करते थे। द्वार पंडित अभी के ज़माने में गेट कीपर कहते हैं, ठीक है, जो कि अंदर एंट्री देते हैं। तो वहाँ उस वक्त जो है ना द्वार पंडित बोला जाता था। तो हर महाविद्यालय के हर गेट पर, हर द्वार पर आप बोल सकते हैं, जो मेन गेट था वहाँ पर एक द्वार पंडित हुआ करते थे। अब देखिए स्टूडेंट का एडमिशन कैसे होता था। मान लीजिए किसी को vikramshila विश्वविद्यालय में एडमिशन लेना है तो उसको क्या करना होगा? तो सबसे पहले उस स्टूडेंट को द्वार पंडित से मिलना होगा, जो कि हर गेट के सामने खड़ा हुआ हुए रहते थे द्वार पंडित, ठीक है। उनके पास जाइए और ये द्वार पंडित सबसे पहले उस स्टूडेंट से टेस्ट लेते थे, परीक्षा लेते थे, क्योंकि द्वार पंडित ही खुद बहुत ज़्यादा शिक्षित हुआ करते थे उस वक्त, बहुत ज़्यादा ज्ञानी, वो तंत्र, योग, न्याय, काव्य और व्याकरण जैसे ज्ञान से भरपूर हुआ करते थे, ठीक है। तो द्वार पंडित सबसे पहले उस स्टूडेंट से टेस्ट यानी कि परीक्षा लेते। अगर वो स्टूडेंट परीक्षा में पास हो गया यानी कि टेस्ट में वो सफल हो गया, तभी उसको vikramshila नाम के विश्वविद्यालय में एडमिशन यानी कि एंट्री मिलती थी। तो सोचिए, जिस विश्वविद्यालय का द्वार पंडित गेट कीपर इतना शिक्षित हो, इतना ज्ञानी हो, तो उस विश्वविद्यालय में कितना कड़ा और कितना खरा जो है ना ज्ञान बांटा जा रहा होगा, कितना कड़ाई से पढ़ाई होती होगी, आप ही लोग सोचिए, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है कि vikramshila के विश्वविद्यालय के उस वक्त के डायरेक्टर कौन थे। तो देखिए, प्रथम आचार्य कुलपति यानी कि डायरेक्टर जो थे वो थे हरिभद्र। हरिभद्र जो थे ना उस वक्त के vikramshila नाम के विश्वविद्यालय के डायरेक्टर हुआ करते थे। अब यहाँ पर बात आती है कि vikramshila विश्वविद्यालय में कौन सी भाषा में पढ़ाई करवाई जाती थी, हिंदी में कि इंग्लिश में कि फारसी में कि संस्कृत में कि अरबी में, कौन सी भाषा में पढ़ाया जाता था। तो देखिए, अध्यापन यानी कि पढ़ाई करवाई जाती थी संस्कृत भाषा में। vikramshila विश्वविद्यालय में संस्कृत भाषा में, संस्कृत लैंग्वेज में स्टूडेंट को पढ़ाया जाता था, ये सबसे बड़ी बात थी, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या क्या पढ़ाया जाता था इस vikramshila विश्वविद्यालय में? तो तंत्र विधा के अतिरिक्त व्याकरण, न्याय, सृष्टि विज्ञान, शब्द विधा, शिल्प विधा, ठीक है, चिकित्सा विधा, सांख्य सांख्य वैशेषिक, अध्यात्म विधा, विज्ञान, जादू, चमत्कार वगैरह ढेर सारे सब्जेक्ट को जो है ना इस vikramshila नाम के विश्वविद्यालय में पढ़ाया जाता था। इसीलिए तो इतना ज़्यादा ये फेमस था और इतना ज़्यादा भव्य था, ठीक है, उस वक्त। आगे बढ़िए, समृद्ध पुस्तकालय भी था इस vikramshila विश्वविद्यालय में ना, एक बहुत बड़ा पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी था, जिसमें हर तरह का किताब मौजूद था।
ठीक है, हर तरह का पांडुलिपि ग्रंथ हर तरह का मौजूद था किताब। मैं यहाँ पर लिख भी दी हूँ कि तंत्र विधा और तर्क विधा सहित प्रारंभिक दर्शन और बौद्ध दर्शन के से संबंधित ग्रंथों का यहाँ विशाल संग्रह मौजूद था। बहुत ही बड़ा ये पुस्तकालय था, लाइब्रेरी था एकदम विशाल, जिसमें हर तरह का जो है ना किताब मौजूद थे। ठीक है, अगर ये vikramshila नाम का विश्वविद्यालय होता ना, आज भी आज भी मौजूद होता ये विश्वविद्यालय, तो हमारा भारत जो है ना वो एजुकेशन में यानी कि शिक्षा में नंबर वन होता। तो ये था vikramshila के बारे में अभी कुछ ही डिटेल्स। अभी ढेर सारी चीज़ें vikramshila के बारे में जाननी है कि कितना फीट ऊंचा था, इसमें किस किस चीज़ की मूर्ति थी, अभी ढेर सारी चीज़ें जाननी है। अभी मैं आप लोग को बोर्ड मिटाकर बताऊंगी, पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए आगे समझते हैं। देखिए एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना भूल गई कि जब आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे ना तो ऐसा लगेगा कि ये जो चैप्टर में vikramshila विश्वविद्यालय है वो खुद कह रहा है। इस चैप्टर को ऐसे लिखा गया है कि लग रहा है कि vikramshila खुद बोल रहा है कि मैं हूँ vikramshila विश्वविद्यालय, प्राचीन काल का सबसे भव्य और सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय जिसमें आर्यभट्ट और अतीश दीपंकर जैसे लोग पढ़ाई किए और मेरे अंदर इतना बड़ा जो है ना समृद्ध पुस्तकालय है और ढेर सारी चीज़ें जो है ना ऐसा लग रहा है कि विश्वविद्यालय खुद बोल रहा है। इस चैप्टर को ऐसे लिखा गया है। ठीक है, देखिए इसी vikramshila विश्वविद्यालय में राजा गोपाल द्वितीय के शासनकाल में, यानी कि राजा गोपाल द्वितीय का शासन चल रहा था, राज चल रहा था, उस वक्त उनके शासन में, शासन के पंद्रहवें वर्ष में, यानी कि राजा गोपाल द्वितीय को राज करते हुए पंद्रह साल हो गए थे, तो पंद्रहवें साल में जो है ना प्रसिद्ध ग्रंथ जिसका नाम है अष्टशास्त्री का प्रज्ञा पारमिता, ग्रंथ का क्या नाम है? अष्टशास्त्री का प्रज्ञा पारमिता की पांडुलिपि तैयार की गई थी। ये जो प्रसिद्ध ग्रंथ है अष्टशास्त्री का प्रज्ञा पारमिता, ये एक ग्रंथ है, इसी की पांडुलिपि vikramshila विश्वविद्यालय में तैयार की गई थी। ठीक है, जो कि अब ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में है। देखिए उस वक्त जब vikramshila का तबाह हुआ, इसको नष्ट किया गया, तो उस वक्त अंग्रेज देखे कि हमारे लिए क्या क्या फ़ायदा वाली चीज़ है इस vikramshila में, जो भी फ़ायदा वाली चीज़ थी ना वो उठा लिए अंग्रेज़ों ने। तो ये अष्टशास्त्री का प्रज्ञा पारमिता की जो पांडुलिपि तैयार की गई थी vikramshila विश्वविद्यालय में, उसको अंग्रेज़ों ने ले लिया और उसको ब्रिटिश म्यूज़ियम लंदन में ले जाकर रख दिया। देखिए कि ये जो पांडुलिपि है हमारे लिए फ़ायदेमंद है, तो उसको उठा लिए, चुरा लिए। ठीक है, तो देखिए इसीलिए बोला जा रहा है कि अगर vikramshila आज भी मौजूद होता ना भारत में, तो भारत शिक्षा में नंबर वन होता, क्योंकि हर तरह का ज्ञान vikramshila में मौजूद था और जो भी इसमें फ़ायदा वाली चीज़ थी, जो भी जिससे ज़्यादा ज्ञान मिल रहा था, उसको अंग्रेज़ लोग लेकर चले गए, ताकि भारत के लोग जो है वो ज़्यादा ज्ञानी ना बन सके। अभी भी ज्ञान है भारत में, लेकिन लोग कहाँ, मतलब अभी भी उतना ज्ञान ग्रहण करने की कोशिश नहीं करते हैं। ठीक, तो यहाँ पर आगे बढ़िए। पचास फीट ऊंची एवं तिहत्तर फीट चौड़ी इमारत के रूप में प्रधान चैत्य प्राप्त हुआ है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, चैत्य मतलब होता है भवन। तो 50 फीट ऊंचा और 73 फीट चौड़ा, कितना? 50 फीट ऊंचा और 73 फीट चौड़ा इमारत के रूप में एक प्रधान भवन यानी कि चैत्य प्राप्त हुआ है इसी vikramshila विश्वविद्यालय से। और देखिए साढ़े चार फीट की भूमि जो है ना, इस पर साढ़े चार फीट की भूमि स्पष्ट मुद्रा में भगवान बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है। साढ़े चार फीट का जो है ना भूमि से स्पर्श करता हुआ यानी कि ज़मीन से सटा हुआ जो है ना एक भगवान बुद्ध की क्या प्रतिमा यानी कि मूर्ति प्राप्त हुई है, ठीक है, ये याद रखिएगा। उसके बाद से पूर्वी और पश्चिमी भवन में पद्मासन पर बैठे अवलोकितेश्वर की कांस्य प्रतिमा प्राप्त हुई है। पूर्वी और पश्चिमी भवन में पद्मासन पर यानी कि अपने सिंहासन पर बैठे जो है ना अवलोकितेश्वर की कांस्य प्रतिमा यानी कि उनकी भी मूर्ति प्राप्त हुई है, ठीक है। उसके बाद से कई क्षतिग्रस्त शीलें भी मिली हैं इस vikramshila विश्वविद्यालय से। देखिए vikramshila की खुदाई की जा रही है, अभी भी खुदाई की जा रही है vikramshila की, ठीक है, कई सालों से खुदाई चलते आ रही है। सरकार जो है ना vikramshila की खुदाई करवा रही है, तो खुदाई से ढेर सारी चीज़ें मिली है और ये सारी चीज़ें जो है ना खुदाई से ही प्राप्त हुआ है, खुदाई करवा करवाया जा रहा है। तो कई क्षतिग्रस्त सीलें भी प्राप्त हुई है और एक सील का सत्यापन जो है ना वीरवज्र ने किया था, ये याद रखिएगा। और उसके बाद से तेरहवीं सदी में, याद रखिएगा तेरहवीं सदी मतलब बारह सौ से लेकर तेरह सौ साल के बीच के समय को क्या कहते हैं, तेरहवीं सदी या फिर तेरहवीं शताब्दी, ठीक है। तो तेरहवीं सदी में तुर्कों का आक्रमण हो गया इस vikramshila विश्वविद्यालय में। देखिए तुर्कों को लगा ना कि ये vikramshila विश्वविद्यालय कोई विश्वविद्यालय नहीं है, बल्कि ये कोई राजा का राजमहल है, और इसीलिए जो है ना तुर्क vikramshila विश्वविद्यालय पर आक्रमण कर दिए और इसको नष्ट कर दिए। ठीक, आगे बढ़िए। देखिए vikramshila जो है ना, अगर उसके पतन का वर्णन कर, जानना है, यानी कि vikramshila का कैसे विनाश हुआ, कैसे उसको नष्ट कर दिया गया, तो उसको जानने के लिए आपको धर्मस्वामी नामक एक तिब्बती लामा पढ़ना होगा। vikramshila खुद इस चैप्टर में बोल रहा है कि अगर मेरे तबाही और मेरी बर्बादी के बारे में जानना है कि मैं मेरा कैसे विनाश हो गया, तो आप जो है ना धर्मस्वामी नामक एक तिब्बती लामा है उसको पढ़िए, उसी में मेरे पतन यानी कि मेरी बर्बादी का वर्णन है कि मेरी मेरे को कैसे नष्ट किया गया, ठीक है। और उसके बाद से एक तबाकत नासरी नामक ग्रंथ है, उस ग्रंथ में मेरी पूरी वर्णन की गई है, vikramshila के बारे में सारा चीज़ बताया गया है तबाकत नासरी नामक ग्रंथ में। तो अगर आप लोग को जानना है तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये था आप लोगों का पूरा चैप्टर, जो भी चीज़ें आप लोगों के बुक में दिया था हर एक एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दी। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सबसे ज़्यादा आप लोग को शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद ऑल का ऑप्शन आप लोग को दिखाई देगा, बेल आइकन को दबाएंगे ना घंटी को, तो आप लोग को ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर आप लोग को क्लिक कर लेना है। आप लोग जानते ही हैं कि मैं क्यों बोलती हूँ ऑल पर क्लिक करने के लिए, क्योंकि उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन अब तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।